दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel unique study 360 में। तो दोस्तों, आज हम आपके साथ हार्ट डिस्कस करेंगे, क्योंकि बायोलॉजी का फर्स्ट टॉपिक हमारा कंप्लीट हो जा हो चुका है, जिसका नाम है ब्लड। ब्लड हमने आपको पांच पार्ट में कंप्लीट करा दिया है दोस्तों। तो चलिए आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जो है हमारा human heart. तो दोस्तों, आज हम human heart के बारे में डिस्कस करेंगे आपसे, कैसे क्या होता है, क्या फीचर्स हैं हार्ट के, क्या एंटोमोलॉजी है दोस्तों, सारा कुछ जो भी है हार्ट में वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों हम जानते हैं कि जो हमारा हार्ट है, ये हार्ट क्या होता है, हार्ट में कैसे क्या होता है, हार्ट को हम कैसे एक डिफिनीशन में कैसे कहेंगे कि हार्ट को हम कैसे क्या कह सकते हैं, क्या परिभाषा है हार्ट की। तो दोस्तों हमारा जो हार्ट होता है ये एक मस्कुलर आर्गन होता है जो हमारे शरीर में बाईं ओर पाया जाता है और यह सभी वर्टिब्रेट्स यानी जितने भी कशेरुकी हैं उन सब में पाया जाता है। और दोस्तों हार्ट का काम क्या होता है, हार्ट का काम होता है कि हार्ट का जो मुख्य काम होता है ये होता है कि वेंस और आर्टरीज की सहायता से ऑक्सीजन और, और जो ब्लड में जो पोषक तत्व हैं, पोषक, पोषक तत्व से मिला हुआ ब्लड जो होता है आर्टरीज और वेन की सहायता से शरीर में पहुंचाना, शरीर के सारे ऊतकों और जितने भी पार्ट शरीर में सबको पहुंचाना। तो ये बेसिकली मेन काम होता है ब्लड का। दोस्तों अगर हम देखें तो इसको इंग्लिश में कैसे कहेंगे, तो दोस्तों इंग्लिश पे उसको हम ऐसे कहेंगे कि the heart is a muscular organ which find in all vertebrates which pumps blood through the blood vessels of the circulatory system. The pump blood carries oxygen and nutrients to the body. तो दोस्तों ये हमारा जो हार्ट है उसका मेन काम है। और जो हार्ट होता है दोस्तों, तो हार्ट में जो होता है वो हार्ट में चैम्बर होते हैं दोस्तों। जैसे कि हमारी जो फ़िश होती है, जैसे कि हमारी जो फ़िश होती है दोस्तों, उसका हार्ट जो है वो दो चैम्बर का होता है। और ऊपर वाले चैम्बर को दोस्तों हम कहते हैं एट्रियम, ऊपर वाले चैम्बर को हम कहते हैं एट्रियम, और नीचे वाले चैम्बर को दोस्तों हम कहते हैं वेंट्रिकल। नीचे वाले चैम्बर को हम कहते हैं वेंट्रिकल। चूँकि मछली जो है वो एक्वेटिक है, तो जो जलीय जंतु होते हैं उनमें जो हार्ट चैम्बर होते हैं दोस्तों वो दो होते हैं। और जो हमारे एम्फीबियन और रेप्टाइल्स होते हैं, जैसे उभयचर और सरीसृप जो होते हैं दोस्तों, उसमें, उसमें तीन होते हैं। और जो ह्यूमन बीइंग्स हैं और हमारे जो बर्ड्स हैं उसमें जो हैं वो हार्ट के जो हार्ट के कक्ष होते हैं, जो हार्ट के चैम्बर्स होते हैं दोस्तों, वो हार्ट के चार चैम्बर होते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं कि किसमें ये जो हमारा हार्ट है दोस्तों, बेसिकली हार्ट को कैसे हम पढ़ेंगे, कैसे, क्योंकि हार्ट जो है बहुत कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है दोस्तों। कई बार आप बुक्स में देखेंगे तो बुक्स में इतने कॉम्प्लिकेटेड फिगर बने होते हैं कि हमको समझ में ही नहीं आता है कि कौन सा ब्लड कहाँ से कैसे जा रहा है, क्या हो रहा है। तो दोस्तों आज हम सिंपल वे में आपको समझाते हैं कि एक्चुअली ब्लड के अंदर जो हमारा जो ब्लड, हार्ट के अंदर जो ब्लड है वो कैसे जाता है, हार्ट हार्ट के अंदर ब्लड के कौन कौन से रास्ते हैं, क्योंकि हमने जो हार्ट के बाहर ब्लड के जो बॉडी सर्कुलेशन सिस्टम वो हमने आपको कल, हमने आपके साथ कल डिस्कस किया था। इसीलिए हमने आपके साथ कल जो है ब्लड का जो पार्ट फाइव डिस्कस किया था, जिससे कि आप समझ पाएँ, क्योंकि जब आप जब बाहर का पार्ट आप समझ चुके हैं तो अब आपको अच्छे से समझ में आएगा कि हार्ट में एक्चुअली ब्लड कहाँ से आता है और हार्ट कैसे करके उस ब्लड को बाहर बॉडी में भेजता है। तो दोस्तों अभी हमने आपको बताया कि जो हमारी फ़िश होती है, फ़िश में जो है वो दो चैम्बर होते हैं और हमारे क्योंकि फ़िश जो होती है वो एक्वेटिक होती है और जो हमारे एम्फीबियन है और जो हमारे एम्फीबियन है दोस्तों, एम्फीबियन का मतलब होता है दोस्तों उभयचर, और एम्फीबियन और रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स जो होते हैं एम्फीबियन और रेप्टाइल्स में जो होते हैं दोस्तों ये तीन होते हैं। जैसे हमारा फ्रॉग हुआ, उसमें जो हमारा मेढक होता है उसमें तीन चैम्बर होते हैं। और ऐसे दोस्तों ह्यूमन बींग्स में हम देखें तो ह्यूमन बींग्स और जो बर्ड्स होते हैं उसमें ह्यूमन बींग्स और बर्ड में जो है दोस्तों वो चार चैम्बर होते हैं। ह्यूमन बीइंग ह्यूमन बीइंग और बर्ड्स में चार चैम्बर होते हैं दोस्तों। ह्यूमन बीइंग और बर्ड्स में चार चैम्बर होते हैं। तो हम ह्यूमन बीइंग के चैम्बर को कैसे, ये हो गया हमारा, ये जो हार्ट होता है उसमें ये होता है राइट साइड और ये होता है हमारा लेफ़्ट साइड। तो अभी दोस्तों हमने आपको बताया कि ऊपर का जो पार्ट होता है वह एट्रियम होता है और नीचे का जो होता है वो वेंट्रिकल होता है। तो दोस्तों इसको लेफ़्ट और राइट में करके जो हम देखेंगे तो इन चार पार्टों को हम कैसे डिवाइड करेंगे। तो दोस्तों ये हो गया लेफ़्ट लेफ़्ट एट्रियम, ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा लेफ़्ट एट्रियम और ये हो गया हमारा लेफ़्ट वेंट्रिकल। ऐसे ही दोस्तों ये होगा हमारा राइट एट्रियम और ये हो जाएगा हमारा राइट वेंट्रिकल। तो ये हमारे चार चैम्बर जो है हार्ट के ये हो गए दोस्तों। तो चलिए अब हम दोस्तों देखते हैं कि जो हार्ट में कैसे क्या होता है, हार्ट में ब्लड कहाँ से आता है और कैसे उसको हार्ट जो है ब्लड को पंप करता है, फिर वो ब्लड जो है रोटा की सहायता से हमारी होल बॉडी में जाता है, फिर वेना वेना कावा की सहायता से फिर हमारे हार्ट में आता है। तो इस होल प्रोसेस को समझने के लिए एक सिंपल फिगर हम लेते हैं, इसमें हम आपको एक सिंपल वे में समझाएं कि एक्चुअली में हार्ट जो है, हार्ट के अंदर कैसे क्या होता है दोस्तों। तो दोस्तों ये है, इसमें हम आपको बताते हैं कि दोस्तों बेसिकली हमारा जो जो हार्ट है, तो हार्ट में दोस्तों हमने आपको कल बताया था कि जो हार्ट में जो ब्लड आता है, हार्ट में जो ब्लड आता है दोस्तों वो कहाँ से आता है। हार्ट में जो ब्लड आता है दोस्तों वो वेना कावा से आता है, महाशिरा से आता है। क्योंकि वेना दोस्तों हम जानते हैं कि जब सबसे पहले हमारा जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो हमारा एरोटा से निकलता है, एरोटा से हमारी बॉडी की पूरी साइकिल को कंप्लीट करता हुआ हमारे वेना कावा के ज़रिए फिर से हमारे हार्ट में आता है। वो हार्ट, वो ब्लड जो होता है दोस्तों वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है।
वो हार्ट जो होता है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो हमारा हार्ट क्या करता है, उस ब्लड को पल्मोनरी आर्टरी के ज़रिए हमारे लंग्स को भेजता है। हमारा हार्ट जो है वो, वो जो हमारा वेना कावा की के की तरफ से जो हमारा ब्लड आता है उसको हमारा हार्ट जो है पल्मोनरी आर्टरी के हेल्प से उस ब्लड को फिर से लंग्स में भेजता है और लंग्स जो है उसमें ऑक्सीजन को मिक्स करके और फिर पल्मोनरी वेंस के ज़रिए हमारे लेफ़्ट एट्रियम में इंटर कराता है ब्लड को। हमारे लेफ़्ट वेंट्रिकल में, लेफ़्ट एट्रियम में उस ब्लड को इंटर कराता है। तो दोस्तों अब यहाँ से हम समझते हैं कि इंटर करने के बाद ब्लड की क्या प्रोसेस होती है इसमें। तो जैसे ही दोस्तों जो ब्लड है, जैसे ही हमारे पल्मोनरी वेंस की, जो कि हम जानते हैं दोस्तों कि जो हमारे पल्मोनरी, जो कि एक्चुअली में होता है क्या है, वेंस जो होती हैं, वेंस में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। लेकिन इसमें हमने आपको हमने आपको कल बताया था कि जब आप लंग्स के उससे देखेंगे, लंग्स के पर्पज़ से देखेंगे तब आपको समझ में आएगा कि पल्मोनरी वेंस में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, जबकि वेंस में डीऑक्सीजनेटेड होता है, लेकिन हमारी जो पल्मोनरी वेंस होती है उसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है दोस्तों। तो जब हमारा जो ब्लड आता है पल्मोनरी वेंस की सहायता से जब हमारे लेफ़्ट एट्रियम में इंटर करता है तो लेफ़्ट एट्रियम में एक वॉल्व लगा है दोस्तों, जिसे हम बोलते हैं बाइकस्पिड वाल्व, जिसे हम बोलते हैं बाइकस्पिड वाल्व। ये दोस्तों जब ऊपर से ब्लड आता है तब ये खुल जाता है और जैसे ही बाइकस्पिड वाल्व खुलता है हमारा ब्लड जो है इंटर करके हमारे लेफ़्ट वेंट्रिकल में आ जाता है, हमारे लेफ़्ट वेंट्रिकल में आ जाता है। और ये ब्लड जैसे ही हमारे लेफ़्ट वेंट्रिकल में पहुंचता है वैसे ही हमारा जो बाइकस्पिड वाल्व है दोस्तों, ये वाला, ये क्लोज़ हो जाता है। क्योंकि ये ऊपर से आने पर जब प्रेशर पड़ता है तो ये खुल जाता है। फिर जैसे ही ब्लड नीचे गिर जाता है वेंट्रिकल, वैसे ही ये वाल्व बंद हो जाता है। और बंद होने के बाद चूँकि इधर से प्रेशर लगने पर ये वाल्व बंद होगा, इसलिए ये हमारा ब्लड जो है ये हमारा वेंट्रिकल से एट्रियम की तरफ वापस नहीं जा पाता है, वेंट्रिकल से एट्रियम की तरफ वापस नहीं जा पाता है। फिर दोस्तों हमारा हार्ट क्या करता है, हमारा हार्ट क्या करता है दोस्तों, इस जो ब्लड आया हुआ है लेफ़्ट वेंट्रिकल में, लेफ़्ट वेंट्रिकल में हमारा हार्ट जो है इसको प्रेशर देता है और प्रेशर ज़रिए ये जो हमारा जो ब्लड होता है ये एरोटा, ये जो एरोटा है एरोटा में लगा होता है दोस्तों। जो एरोटा का वाल्व होता है इसको हम एरोटिक वाल्व बोलते हैं। तो ये एरोटिक वाल्व जब हार्ट जो है ब्लड को जब पुश करता है, प्रेशर देता है 120 का, 120 के प्रेशर जब इसको प्रेशराइज करता है तो ये हमारा जो एरोटिक वाल्व है ये खुल जाता है। और जैसे ये एरोटिक वाल्व खुलता है तो हमारा जो वेंट्रिकल में भरा हुआ रक्त है, ब्लड है, वो ये एरोटा के ज़रिए बाहर निकलता है, एरोटा के ज़रिए बाहर निकलता है। और एरोटा के बाद, एरोटा के बाद हमने कल आपको बताया था कि एरोटा के बाद आर्टरी में जाएगा, आर्टियोल्स में जाएगा, ऐसे घूमता हुआ फिर कैपिलरी में जाके और वेंस में जाके फिर वेना कावा की तरफ पहुंच जाएगा। तो ये दोस्तों होता है हार्ट की जो प्रोसेस, उसमें कैसे ब्लड आता है और कैसे जाता है। तो दोस्तों इसमें आपको बताते हैं जैसे ही हमारी बॉडी, अब अब हम समझते हैं, फिर से समझते हैं कि ब्लड कैसे आया है। जैसे बाहर से ब्लड हमने जब हम सांस लेते हैं तो हम जो ऑक्सीजन होता है उसको ले लेते हैं और जो सी ओ टू होती है, जो C O two deoxygenated blood जो होता है दोस्तों, वो पहुंचता है वेना कावा के पास। वेना कावा क्या करता है, वेना कावा इस ब्लड, वेना कावा इस ब्लड को एंटर कराता है राइट एट्रियम में। ये ब्लड जब राइट एट्रियम में एंटर होता है दोस्तों, जैसे ये ब्लड राइट एट्रियम में एंटर होता है तो राइट एट्रियम में जस्ट नीचे एक वॉल्व लगा होता है जिसे ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं, जिसे ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं। और ये ट्राइकस्पिड जैसे ही राइट एट्रियम में वेना कावा के जरिए ये ब्लड आता है, राइट एट्रियम में ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व होता है दोस्तों ये खुल जाता है, ये ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हो जाता है। और जैसे ये ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होता है वैसे ही जो आया हुआ ब्लड है वो हमारा राइट वेंट्रिकल में पहुंच जाता है, वो हमारा राइट वेंट्रिकल में पहुंच जाता है। और जैसे ही ये ब्लड राइट वेंट्रिकल में पहुंचता है हमारा ट्राइकस्पिड वाल्व जो है ये क्लोज हो जाता है, क्योंकि ट्राइकस्पिड वाल्व जब ऊपर से प्रेशर पड़ेगा तभी खुलेगा और नीचे से प्रेशर पड़ने पर ये वाल्व बंद हो जाता है। फिर हमारा हार्ट क्या करता है, ट्राइकस्पिड वाल्व खुलने से राइट एट्रियम से जो हमारा ब्लड है वो ब्लड जो हमारा राइट वेंट्रिकल में आया हुआ है उस वेंट्रिकल को प्रेशराइज करके, उस वेंट्रिकल को पंप करके, उस वेंट्रिकल को थोड़ा सा थोड़ा सा पंप करके फिर जो है पल्मोनरी आर्टरी के ज़रिए उस ब्लड को, पल्मोनरी आर्टरी के ज़रिए क्या करता है, उस ब्लड को पहुँच कहाँ पहुँचा देता है दोस्तों, उस ब्लड को पहुँचाता है लंग्स में। क्योंकि जब पल्मो, क्योंकि हम जानते हैं दोस्तों पल्मोनरी जो आर्टरी होती है, एक्चुअली आर्टरी जो होती है उसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है दोस्तों, लेकिन जो पल्मोनरी आर्टरी होती है उसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अब दोस्तों यहाँ से कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा कि पल्मोनरी आर्टरी जो है उसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्यों होता है, क्योंकि वो जो वेना कावा से जो है, जो ब्लड हमारे राइट एट्रियम में आता है तो हार्ट उस ब्लड को तुरंत पंप करके एरोटा के पास नहीं भेजता है, क्योंकि अगर हार्ट हमारा वही ब्लड उसी ब्लड को भेज देगा तो, तो जो एरोटा में जो ब्लड जाएगा दोस्तों वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंच जाएगा, और फिर उससे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जब पहुंचेगा तो दोस्तों इंसान सांस ही नहीं ले पाएगा। तो दोस्तों यहीं से यह कॉन्सेप्ट चेंज हो जाता है। जब वेना कावा से जो ब्लड इंटर करता है इसमें राइट एट्रियम में, वो राइट एट्रियम से जब आ, हमारे राइट वेंट्रिकल में जाता है तो राइट वेंट्रिकल में जो ब्लड जो हार्ट है हमारा उसको पंप करता है, उसको पंप करने के बाद उसको पंप करने के बाद पल्मोनरी आर्टरी से वो उस ब्लड को पहुंचा देता है लंग्स में। और लंग्स क्या करता है, उसमें ऑक्सीजन उसमें ऑक्सीजन को मिक्स करता है और वो ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होता है हमारा, वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। फिर वो लंग्स से वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड दोस्तों हमारे जो पल्मोनरी वेंस है, जो कि पल्मोनरी वेंस में क्या होता है, वेंस में होता है दोस्तों डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, लेकिन जो पल्मोनरी वेंस है वो डायरेक्टली हमारे लंग्स से ब्लड को लाती है किसमें, हमारे हार्ट में एंटर कराने के लिए। इसीलिए जो पल्मोनरी वेंस होती है उसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। फिर यहाँ से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड दोस्तों यहाँ से इंटर करता है, फिर हमारे हार्ट के लेफ्ट एट्रियम में आता है। लेफ्ट एट्रियम से हमारा बाइकस्पिड वॉल्व खुलता है। बाइकस्पिड वॉल्व के खुलने पर जो हार्ट जो हमारा ब्लड आया हुआ है वो लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुँचता है। लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुँचने के बाद जो हमारी बाइकस्पिड वॉल्व होती है वो बंद हो जाती है। फिर ब्लड हार्ट क्या करता है, इस रक्त को, इस ब्लड को पंप करता है और जो हमारी एरोटिक वॉल्व है वो ओपन होती है और एरोटिक वॉल्व के ज़रिए वो ब्लड जो होता है दोस्तों वह एरोटा के ज़रिए हमारी बॉडी में सप्लाई होता है। तो दोस्तों ये है हार्ट का एक सिंपलेस्ट वे, सिंपल कॉन्सेप्ट दोस्तों। कुछ नहीं, आप दो मिनट जब आप फिगर बनाना सीख लीजिए दोस्तों, उसके बाद आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी इसमें दोस्तों। फिर देखते हैं दोस्तों इसमें जो हमारा हार्ट होता है दोस्तों, ये आपने देखा होगा कि हार्ट हार्ट जो होता है वो एक साइड आपको तिरछा जैसा दिखता है, एक टिल्ट जैसा लगता है, एक तरफ का मोटा और एक तरफ का पतला। दोस्तों ये इसलिए होता है क्योंकि दोस्तों हमारा जो, हमारे हार्ट का जो लेफ्ट एट्रियम होता है, लेफ्ट पार्ट जो होता है दोस्तों वो थोड़ा मोटा होता है और जो राइट एट्रियम का पार्ट होता है वो थोड़ा पतला होता है। वो इसलिए होता है दोस्तों क्योंकि जब हमारा जो ब्लड हमारे लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है दोस्तों, वेंट्रिकल का काम क्या होता है दोस्तों, वेंट्रिकल का काम होता है पंप करना, एट्रियम का काम होता है रिसीव करना और बैटरी जो वेंट्रिकल होता है उसका काम होता है दोस्तों ब्लड को पंप करना। तो इसको पंप, क्योंकि ये ब्लड जो है ये एरोटा के ज़रिए हमारी होल बॉडी में जाता है, तो इस ब्लड को ज़्यादा ताकत से पंप करना पड़ेगा हमारे हार्ट को, इसलिए जो लेफ्ट साइड की जो ये हमारी होती हैं लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल, ये जो होता है इसकी परत जो होती है थोड़ी ये मोटी होती है। वहीं जब हम राइट एट्रियम में और राइट वेंट्रिकल में देखते हैं तो इस साइड की जो लेयर होती है वो थोड़ी पतली होती है, क्योंकि इधर से जो ब्लड इस जो हमारे राइट वेंट्रिकल में जो ब्लड आता है वेना कावा के ज़रिए, उस ब्लड को उस ब्लड को जो है होल बॉडी तक नहीं पहुंचाना होता, उस बॉडी को सिर्फ पल्मोनरी आर्टरी के ज़रिए हमको हार्ट क्या करता है, पल्मोनरी आर्टरी के ज़रिए सिर्फ लंग्स तक पहुंचाता है, इसलिए इसको कम प्रेशराइज करना पड़ता है, इसलिए इधर इस साइड की जो लेयर होती है दोस्तों वो पतली होती है। और फिर दोस्तों क्वेश्चन ये आता है कि जो हमारा जो हार्ट है, हार्ट की जो ये लेयर्स हैं, हार्ट की लेयर्स को, बाहरी लेयर्स को क्या करते हैं, हार्ट की बाहरी लेयर को क्या कहते हैं, तो जो हमारे जो हमारा जो हार्ट है दोस्तों, हार्ट की बाहरी लेयर को कहते हैं पेरिकार्डियम, हार्ट की बाहरी लेयर को कहते हैं पेरिकार्डियम। और जो हमारी इनर लेयर है, जो हमारी इनर लेयर है हार्ट की दोस्तों, इसको कहते हैं इंडोकार्डियम। हमारी जो इनर लेयर है इसको कहते हैं इंडोकार्डियम। और जो ये हमारे हार्ट में जो बीच का ये वाला वैकेंट स्थान है, जो इसमें छोटी छोटी बहुत पतली पतली नसें होती हैं दोस्तों, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं दोस्तों मायोकार्डियम, इसको कहते हैं मायोकार्डियम, इसको हम मायोकार्डियम बोलते हैं। सॉरी, हार्ट की जो पतली नसें होती हैं उसको हम मायोकार्डियम बोलते हैं।
चलिए दोस्तों देखते हैं जो हमारे हार्ट की जो बाहर की लेयर होती है उसको दोस्तों हम पेरिकार्डियम बोलते हैं, और जो हमारे इनर लेयर होती है उसको इंडोकार्डियम बोलते हैं, उसको इंडोकार्डियम बोलते हैं। और जो बीच में पतली पतली ये सिराएँ दिखती हैं इनको हम मायोकार्डियम कहते हैं, इनको मायोकार्डियम बोला जाता है। और अब दोस्तों इसमें जो है क्योंकि ये एरोटा होता है तो इसमें जो वॉल्व होती है इसको एरोटिक वॉल्व बोलते हैं। और जो हमारा पल्मोनरी वेन्स के जस्ट बाद जो लेफ़्ट एट्रियम में जो वॉल्व लगी होती है उसको हम बाइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं। फिर राइट एट्रियम में आते हैं दोस्तों, राइट एट्रियम में क्या होता है, राइट एट्रियम में इस वाली वॉल्व को ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं। और क्योंकि ये हमारी पल्मोनरी आर्टरी है तो इसको पल्मोनरी, इसको पल्मोनरी वॉल्व बोलते हैं। फिर दोस्तों फिर हम आगे देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर हमारे जो जो वेना कावा की साइड से जो हमारा इसमें ब्लड एंटर करता है, यहाँ पर एक होता है एस ए नोड लगा होता है, यहाँ पर एक एस ए नोड लगा होता है। तो उस एस ए नोड का काम क्या होता है दोस्तों, वो एस ए नोड जो होता है दोस्तों उसको हम साइनो एट्रियम नोड कहते हैं, उसको हम साइनो एट्रियम नोड बोलते हैं। उस साइनो एट्रियम का नोड काम क्या होता है दोस्तों, वह एक इलेक्ट्रिक करंट जनरेट करने के लिए लगा होता है दोस्तों, जिसकी सहायता से ये जो इलेक्ट्रिक करंट करंट जनरेट होता है उसकी सहायता से जो है हमारा वो काम करता है, हमारा जो हार्ट है वो काम करता है, जिससे इसी के वजह से हमारे हार्ट में जो है दोस्तों जो आवाज़ सुनाई देती है वो हार्ट की कैसी आवाज़ होती है, लब डब की आवाज़ सुनाई देती है। लब डब की जो आवाज़ सुनाई देती है दोस्तों वो साइनो एट्रियम नोड के जरिए जो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है उसी से हमारा ब्लड जो लब डब की आवाज़ करता है उसी से हमारा ब्लड काम करता है। दोस्तों जब कभी कभी ये साइनो एट्रियम नोड जो होता है ये ख़राब हो जाता है दोस्तों, तो साइनो एट्रियम नोड जो ख़राब हो जाता है दोस्तों तो क्या करते क्या कर डॉक्टर क्या करते हैं कि जो मनुष्य की वो बाईपास सर्जरी करते हैं, उसकी बाईपास सर्जरी करते हैं। और बाईपास सर्जरी करने के बाद क्या करते हैं दोस्तों, आपने सुना होगा पेस मेकर लगाते हैं, पेस पेस मेकर लगाते हैं। पेस मेकर जो है दोस्तों वो राइट एट्रियम में लगाया जाता है। पेस मेकर जो है दोस्तों कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि जो बाईपास सर्जरी होती है उसमें जो राइट पेस मेकर लगाया जाता है वो कहाँ लगाया जाता है, तो पेस मेकर जो है दोस्तों वो राइट एट्रियम में लगाया जाता है। और उसके बाद दोस्तों देखते हैं कि जो हमारा ब्लड जो होता है दोस्तों, ये क्योंकि ह्यूमन बॉडी जो होती है दोस्तों, ह्यूमन बॉडी में ब्लड पाँच से साढ़े पाँच लीटर के आसपास होता है। और तो दोस्तों अब सोचने वाली बात है कि हार्ट जो है ये इतना एक छोटा सा आर्गन है और पाँच लीटर ब्लड को कैसे पंप करके पूरी बॉडी में भेजता है दोस्तों। उसका कॉन्सेप्ट ये है दोस्तों, क्योंकि हमारा जो हार्ट है वो एक मिनट में सेवेंटी टू बार धड़कता है, एक बार से एक बार एक मिनट में सेवेंटी टू बार जो है वो धड़कता है और एक बार में जो है ये सत्तर एम एल ब्लड को पंप करता है, एक बार में जो है सत्तर एम एल ब्लड को पंप करता है। तो दोस्तों तो इसी तो दोस्तों देखते कितना हुआ है, क्योंकि ये बहत्तर बार धड़कता है और एक बार में सत्तर एम एल ब्लड जो है वो पंप करता है। तो उसको गुणा करने पर दोस्तों जो आएगा वो अप्रॉक्सीमेटली पाँच लीटर ब्लड आएगा। तो इसीलिए जो हमारा हार्ट है वो एक मिनट में, एक मिनट में पाँच लीटर ब्लड को पंप करके पूरी बॉडी में भेज के पूरी प्रोसेस कंप्लीट कर देता है। एक मिनट में बॉडी में भेजकर पूरी प्रोसेस को कंप्लीट कर देता है दोस्तों। तो ये था दोस्तों हार्ट। इसमें हमने आपको हार्ट के जितनी भी एनाटॉमी है दोस्तों, हमने आपको पूरी एनाटॉमी बहुत अच्छे से समझा दी है। और दोस्तों अगर आप फिगर बनाना सीख लेंगे हार्ट का तो आप आप बहुत ईजिली समझ जाएंगे हार्ट के बारे में कैसे क्या होता है। बस दो बातें दोस्तों, बस दो बातें आपको याद रखनी है कि जो हमारे हार्ट में राइट एट्रियम में जो ब्लड एंटर करता है वो वेना कावा से एंटर करता है, और वेना कावा में क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। और हमारा हार्ट उस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को राइट एट्रियम में आके जब ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होता है तो ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होने पर वो राइट वेंट्रिकल में आता है, और राइट वेंट्रिकल से हमारा हार्ट क्या करता है, क्योंकि वेंट्रिकल का काम होता है पंप करना और एट्रियम का काम होता है रिसीव करना। तो जैसे ही वेंट्रिकल में पहुंचेगा, वेंट्रिकल उस ब्लड को पुश कर देगा, पंप कर देगा, और वो हमारे पल्मोनरी आर्टरी के ज़रिए वो कहाँ पहुँच जाएगा दोस्तों, वो हमारे पहुँच जाएगा लंग्स में। लंग्स में ऑक्सीजन को मिक्स करके फिर वही ब्लड हमारा जो है, वही जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है हमारा, वो दोस्तों ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है दोस्तों वो पहुंचेगा हमारा, वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है दोस्तों वो हमारा पहुंचेगा जो हमारी ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर कैसे काम करेगा दोस्तों, वो फिर आएगा, वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है दोस्तों वो यहाँ से एंटर करेगा, वो हमारा जो एंटर करेगा वो पल्मोनरी वेंस के ज़रिए एंटर करेगा हमारे हार्ट में, पल्मोनरी वेंस के ज़रिए। पल्मोनरी वेंस से फिर हमारे वो लेफ्ट एट्रियम में पहुंचेगा, लेफ्ट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में पहुंचेगा, वेंट्रिकल फिर उसको पंप कर देगा, फिर हमारा जो एरोटिक वॉल्व है वो ओपन होगा, एरोटिक वॉल्व ओपन होने के बाद जो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो एरोटा से होके हमारी होल बॉडी में सप्लाई होगा। बस ये है दोस्तों पूरा हार्ट का कॉन्सेप्ट। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।